Hello students, I am Gurvinder Kaur, faculty at Abhimanu IAS. A very warm welcome all of you student. I hope you all doing good. तो स्टूडेंट आज हम यहाँ पे स्टूडेंट पंजाब सिविल सर्विसेज के लिए एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट you know topic पे डिस्कशन करेंगे दैट इज़ our consistency कि कंसिस्टेंसी क्या चीज़ है और किस तरीके से you know role play करती है हमारी you know जब हम किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए you know prepare करते हैं तो उसमें कंसिस्टेंसी का क्या रोल है, इस बात पे हम डिस्कशन करेंगे। सुनने में स्टूडेंट टॉपिक आपको बहुत इजी लग रहा होगा, क्या है आप सोच रहे होगे कि मैम इतना आसान सा टॉपिक क्यों लेकर आए हैं आप, इस पे क्या डिस्कशन करनी है। But see here student, this is very important because कई बार हम इसकी इम्पोर्टेंस समझ नहीं पाते हैं और जब तक हम समझते हैं तब तक टाइम बहुत निकल जाता है, राइट? और एट और मैंने ये भी देखा है कि बहुत बार जो स्टूडेंट्स होते हैं वो you know अपनी जब वो जर्नी में होते हैं, प्रिपरेशन की जर्नी में होते हैं, तब वो इस वर्ड को बहुत ही लाइटली ले लेते हैं, ठीक है। और फिर थोड़े टाइम बाद you know जब जो हमने बचपन में कहानी पढ़ी थी कछुए और उसकी खरगोश की टर्टल और उनकी जब हम एक कहानी पढ़ते हैं, राइट, तो उसकी इम्पोर्टेंस हमें तब समझ में आती है कि that's not a mere story, ठीक है, बट ये हमारी लाइफ में भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ठीक है। कैसे करती है इस चीज़ को हम आज समझते हैं स्टूडेंट। सी here student, 2024 के अंदर नोटिफिकेशन हमारी कभी भी आउट हो सकती है for the punjab civil services, right. Okay okay, आपको भी पता है लास्ट एग्ज़ाम हमारा 2021 में हुआ था, 23 में भी नहीं हुआ हमारा, सबने बहुत वेट की। बट हाँ, अब तो गवर्नमेंट की तरफ से बहुत सारे you know ऐसे रिस्पॉन्स आने शुरू हो चुके हैं कि हाँ जी आपका जो एग्ज़ाम है 2024 में कंडक्ट हो जाएगा और आपकी नोटिफिकेशन भी जल्द ही आउट हो जाएगी और अगस्त अगस्त से पहले पहले आपका पेपर जो है वो हो जाएगा, ठीक है जी। ओके, तो अंडरस्टैंड करते हैं, let's understand the importance of consistency in your preparation, कि प्रिपरेशन के टाइम पे आपकी जो कंसिस्टेंसी है वो किस तरीके से रोल प्ले करती है। तो स्टूडेंट मैं वापस से फिर से उस स्टोरी को यहाँ पे रिपीट करना चाहूँगी, ठीक है। सबको वैसे तो पता है बट फिर भी हम इसको आज फिर से एक बार देख लेते हैं कि एक बार एक कछुआ होता है और एक हमारा खरगोश होता है। तो खरगोश कहता है कि चलो हम एक रेस लगाते हैं। खरगोश कछुआ मान जाता है, कहता है हाँ ठीक है जी ओके चल दिया। Then फिर दोनों रेस लगाते हैं तो रास्ते में जो खरगोश होता है वो सो जाता है, उसको पता होता है, वो ऐसा सोचता है कि भाई मैं तो जीत ही जाऊंगा, राइट। ऑब्वियसली खरगोश जो है वो कितना तेज़ भागता है, कछुआ कितना स्लो चलता है, आपको भी पता है ना, कई बार हम वैसे ही कह देते हैं कि कछुए की चाल चलता है ये आदमी, इसका मतलब बहुत स्लो चलता है।
तो वो रास्ते में सो जाता है, कछुआ जो है वो कंसिस्टेंटली धीरे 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 अपना कंटिन्यू आगे बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है और एट द एंड वो जीत जाता है और जो रैबिट होता है वो सोया ही रह जाता है, ठीक है। बट जब उसको वो नींद से जागता है, जब वो भागता है, ठीक है, तो वो देखता है कि कछुआ पहले ही वहाँ पे पहुँचा हुआ है, ठीक है जी। तो मोरल ऑफ द स्टोरी ये था कि कंसिस्टेंसी जो है, चाहे आप स्लोली क्यों नहीं आगे मूव कर रहे, तब भी जो आप अगर आप किसी चीज़ को कंटिन्यू करते हैं, कंटिन्यू किसी चीज़ की प्रैक्टिस करते हैं, तो एट द एंड जीत आपकी ही होगी, ठीक है। और ये चीज़ यहाँ पे भी you know valid है जब आप एक एग्ज़ाम के लिए तैयारी करते हैं स्टूडेंट। जब भी आप एक एग्ज़ाम के लिए तैयारी करते हैं स्टूडेंट, तो आप एक चीज़ याद रखिए बच्चे, please remember my my one thing. अभी देखो इस टाइम पे नोटिफिकेशन नहीं आई है, है ना। कई बच्चे होंगे जो एक साल से प्रिपेयर कर रहे होंगे, आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो मेरी वीडियो देख रहे होंगे, उस टाइम पे उनकी प्रिपरेशन हो चुकी होगी। और प्रिपरेशन से मेरा जो मतलब है वो ये है कि आपका प्रीलिम्स, मेंस दोनों चीज़ें रेडी हैं, मतलब कि आपको क्वेश्चन लिखने भी आते हैं और आपको एमसीक्यू की फॉर्म में भी आपके फुल टू फुल नंबर आ रहे हैं। मतलब कि जब भी अगर मैं आपको अभी इसी मेंस का एक टेस्ट दूँ तो आपके उसमें से बहुत अच्छे नंबर आएँगे, ऐसा मैं एक्सपेक्ट करके चल रही हूँ। बट अगर आप बट अगर आपका ऐसी प्रिपरेशन नहीं है तो अपने आप को आप उसमें कंसीडर मत कीजिए कि हाँ जी मेरी प्रिपरेशन हो चुकी है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने एक साल पहले, दो साल पहले पीसीएस के लिए कोचिंग ले ली होगी, राइट, उन्होंने सारी क्लासेस अटेंड कर ली होंगी, या वो इस टाइम पे बिल्कुल उनकी क्लासेस ओवर होने वाली होंगी, ऐसे भी आप में से बहुत सारे बच्चे होंगे। But see here student, one thing you should clear in your mind, that is कि आप ऐसा बिल्कुल मत सोच के बैठिए कि हाँ जी मैंने अपना सिलेबस पूरा कर लिया, मैंने क्लासेस लगा ली, इसका मतलब मेरा पीसीएस तो बिल्कुल जी एकदम हंड्रेड परसेंट रेडी है, मेरे से आज पेपर ले लो, मेरा पेपर तो क्लियर हो ही जाना है। तो ऐसा ओवर कॉन्फिडेंस आप अपने अंदर मत रखिए, ठीक है। और अगर है तो आप ऐसे कीजिए, आज ही मेरी बात मानो, 2021 का आप ऐसे करो, प्रीलिम्स का, मेंस का पेपर उठाइए और उसको लिखिए। जब आप उन 20 क्वेश्चंस को लिखोगे, लिखेंगे तो आपके रियलिटी जो है वो आपके सामने ही होगी, ठीक है। मुझे बताने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि हाँ जी आपकी प्रिपरेशन है या नहीं। और अगर आप वो 20 क्वेश्चंस लिख देते हैं, then okay, well done, well done, good, ठीक है। फिर आप, मैं, आप मान सकते हैं कि हाँ जी आपकी पंजाब सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन जो है वो कंप्लीट है। अदरवाइज़ अगर आप ऐसी स्टेज में नहीं हैं, ठीक है, तो प्लीज़ दोबारा से रिकंसीडर कीजिए अपनी प्रिपरेशन को और वापस से उसमें जुट जाइए, ठीक है। तो अब देखिए आप यहाँ पे दूसरे कैंडिडेट वो होंगे स्टूडेंट जिनका अभी तक प्रिपरेशन जो है वो उन्होंने शुरू नहीं किया होगा या स्टार्ट कर दिया होगा, तो वो क्या कर रहे होंगे मैं आपको बताती हूँ। वो ऐसे कर रहे होंगे जैसे उनका वीक है, ये आपका पूरा वीक है, उसमें से वो एक दिन, दो दिन, तीन दिन, हो सकता है दिन में कोई half hour, one hour, two hour वो पढ़ रहे हो, या एक आधी क्लास वो किसी ना किसी सेंटर में लगा रहे होंगे और उनको लग रहा होगा कि हाँ जी हमारी तो प्रिपरेशन जो है वो चल ही रही है, ठीक है। बट प्लीज़ आप इस चीज़ को, ये एक बिल्कुल मिथ है, आप इससे मत सोचिए स्टूडेंट। कंसिस्टेंसी ये नहीं है। अगर आप इस चीज़ को कंसिस्टेंसी समझ रहे हो ना बच्चे, फिर आप गलत हो, फिर कहीं ना कहीं आप गलत हो। चाहे आप एक वी यू नो चाहे आप एक जॉब करते हैं, चाहे फिर आप you know आप एक वर्किंग एस्पिरेंट हैं, चाहे आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं इस टाइम पे, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं, बट अगर आप ऐसा कुछ फॉलो कर रहे हो then you are not consistent in your study, ठीक है। कंसिस्टेंसी नहीं है स्टूडेंट, उस चीज़ को कंसिस्टेंसी नहीं कहते हैं जो आप समझ के बैठे हो, ठीक है। कंसिस्टेंसी वर्ड का जो मतलब है ना स्टूडेंट, उसका ये मतलब है कि आप जो है ना, आप जो है वो एक प्रॉपर डिसिप्लिन मैनर के अंदर, डिसिप्लिन मैनर के अंदर स्टूडेंट आप कंटिन्यू जो है अपने शेड्यूल को फॉलो कर रहे हो, अपने शेड्यूल को क्या कर रहे हो स्टूडेंट, फॉलो कर रहे हो। इसका मतलब क्या है स्टूडेंट कि आपने एक शेड्यूल बना के रखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, वो आपका वीकली हो सकता है, मंथली हो सकता है, डेली हो सकता है, और आप उसको कंटिन्यू फॉलो भी कर रहे हैं। फिर आप कह सकते हैं स्टूडेंट कि हाँ जी आपकी जो प्रिपरेशन है वो कंसिस्टेंटली है, ठीक है। वो शेड्यूल आपका टू आवर का भी हो सकता है, मिनिमम टू आवर तो होना ही चाहिए, टू आवर से कम तो आप क्या ही पढ़ रहे हो फिर, ठीक है, फिर तो आप बस फॉर्मेलिटी कर रहे हो या फिर अपने आप को आप इल्यूजन में रख रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप उस शेड्यूल को कंटिन्यू फॉलो कर रहे हो और एक डिसिप्लिन के साथ आप उसको फॉलो कर रहे हो कंटिन्यूसली। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आज की आपकी शादी, दोस्त की शादी है तो चलो जी कोई बात नहीं कल पढ़ लेंगे, आज आपके फ्रेंड की शादी, आज आपके यू नो आज किसी का बर्थडे है, आज गर्लफ्रेंड का बर्थडे है, आज बॉयफ्रेंड का बर्थडे है, आज किसी रिलेटिव के घर जाना है, ठीक है, तो चलो कोई बात नहीं कल फॉलो, फिर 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 आपका शेड्यूल नहीं है, फिर नहीं है, फिर आप उस पर कांटा लगा दीजिए, फिर आप गलत हो, फिर आप कंसिस्टेंसी वर्ड से आप वाकिफ़ नहीं हो, सीरियसली, फिर आप वाकिफ़ ही नहीं हो, फिर आपको पता ही नहीं है स्टूडेंट की कंसिस्टेंसी किसको कहते हैं। कंसिस्टेंसी वर्ड का जो सही मतलब है वो ये है स्टूडेंट कि चाहे कुछ भी हो जाए, जैसे आप सांस लेना नहीं भूलते, आप रोज़ खाना खाते हैं, रोज़ अपने डेली जो भी आपके काम है, एसेंशियल वर्क है, उनको आप पूरा करते हैं, बिल्कुल वैसे ही आप अपनी स्टडी से रिलेटेड आप कंसिस्टेंटली उसको, उस चार्ट को, उस यू नो उस जो भी आपका शेड्यूल है उसको आप रेगुलर फॉलो करते हैं, देन आप कह सकते हो कि हाँ जी मेरी जो स्टडी है वो कंसिस्टेंटली चल रही है for the punjab civil services। और अगर आप ऐसा फॉलो कर रहे हो student, then trust me student, आपका punjab civil services किसी और का हो ना हो, आपका डेफिनेटली होगा, आपका definitely punjab civil services qualifying होगा। और इसके बहुत सारे एडवांटेज भी हैं। क्या क्या एडवांटेज हैं देखते हैं। पहला student, build your self confidence. अगर आप रेगुलर, इसको आप ऐसे समझिए स्टूडेंट, जैसे आप रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं तो उसके बेनिफिट्स आपको रेगुलर मिलते हैं स्टूडेंट, डेली बेसिस पे। डेली बेसिस पे आपकी एनर्जी हाई होती है, डेली बेसिस पे स्टूडेंट आपको, आपको कभी एंजाइटी नहीं होती, अब बहुत कम होता है कि आपको डिप्रेशन हो जाए या बहुत रेयर चांसेस है कि आपको कोई स्ट्रेस हो जाए, ठीक है। उसके आपको कंसिस्टेंटली आपको वो रहते हैं और आपकी लाइफ के अंदर एक कॉन्फिडेंस रहता है, है ना। कॉन्फिडेंट फील करते हो ना जब आप एक्सरसाइज करते हो, एनर्जी, एनर्जी रहती है आपके अंदर, आपके अंदर पॉजिटिव, पॉजिटिविटी रहती है, तो आप बहुत ही कॉन्फिडेंट फील करते हो, ठीक है, ओके। तो बिल्कुल स्टूडेंट वैसे ही जब ह-, आप कंसिस्टेंटली स्टडी करते हैं स्टूडेंट, जब आप, आप उस शेड्यूल पे बहुत ही ज़्यादा उसको डिसिप्लिन तरीके से आप उसको फॉलो करते हैं स्टूडेंट, तब आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस भी बिल्ड होता है। फिर आपको कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंट होने के लिए आपको कोई ज़रूरत नहीं है स्टूडेंट कि आप कोई मोटिवेशनल वीडियो सुनो, आप किसी, आप किसी से बात करो, कोई नीड नहीं है आपको। आपको पता है कि आप जो कर रहे हैं वो राइट है, ठीक है। आपको पता है कि आप प्रीलिम्स के लिए बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर चुके हैं, अपने सारे सब्जेक्ट्स हैं। इस टाइम पे अगर मैं कोई भी टेस्ट दूं तो नेगेटिव मार्किंग के साथ मेरे नंबर जो है वो 160, 150 के करीब आ रहे हैं। इसका मतलब कि मेरा प्रीलिम्स जो है वो कोई नहीं रोक सकता। CSAT के अंदर मेरे आउट ऑफ 200 मेरे 180, 170 मार्क्स जो हैं वो आ रहे हैं। मेरे को आप कैसा भी पेपर दे दीजिए, ठीक है। मेरे मेंस जो है, जो मैं मेंस की प्रैक्टिस कर रहा हूँ, उसमें डेली बेसिस पे मेरे क्वेश्चंस के अंदर इम्प्रूवमेंट हो रही है। आप टॉपर्स के साथ उनको यू नो चेक कर रहे हैं, अगर आप कर रहे हैं ऐसा, और आपके नंबर जो हैं वो हर एक टेस्ट के अंदर 250 में से आपके 120, 130 अगर आपके ऐसे नंबर बन रहे हैं, ठीक है। मान लीजिए आपने कोई टेस्ट सीरीज ली हुई है मेंस के लिए और उसमें से आपके इतने नंबर आ रहे हैं, देन प्रिटी श्योर स्टूडेंट कि आप जो है वो कंसिस्टेंटली आप अपना शेड्यूल फॉलो कर रहे हैं, कंसिस्टेंटली आप प्रिपेयर कर रहे हैं for the punjab civil services, और यही चीज़ आपके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस को बूस्ट करेगा।
आपको पता होगा कि हाँ जी मेरी प्रिपरेशन बिल्कुल अलाइन है और मैं बहुत अच्छे यहाँ पे you know output मेरा आ रहा है। आप इम्प्रूव कर, इसका मतलब ये नहीं है कि स्टार्टिंग में आपके 200 में से 160 नंबर, नहीं। अगर मान लो मान लो आज आपने शुरू किया, this is your day one, आप डेली जो है वो थ्री आवर पढ़ते हैं, इसके साथ साथ आप जॉब भी करते हैं या ग्रेजुएशन करते हैं, आप फ्रेशर हैं, फ्रेशर है तो चलो फिर तो अलग ही बात है। और अगर आप डेली बेसिस पे अगर आप वन आवर थ्री आवर जो है वो आप पढ़ रहे हैं कंसिस्टेंटली, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे रिलेटिव की मैरिज आ जाए, बॉयफ्रेंड का बर्थडे आ जाए, गर्लफ्रेंड का आ जाए, कुछ भी हो जाए, आप थ्री आवर पढ़ ही रहे हैं, ये आपका फिक्स है, फिक्स है पूरे दिन में या रात के टाइम पे आपका फिक्स है। और आप देख रहे हैं कि कंसिस्टेंटली आपके नंबर पहले टेस्ट में फिफ्टी आए, फिर दूसरे में सिक्सटी आए, तीसरे में सेवेंटी आए, इस तरीके से आप इम्प्रूव करते जा रहे हैं। हर डेली चाहे फिफ्टी से आप फिफ्टी फाइव पे आ रहे हैं, फिर आप सिक्सटी पे आ रहे हैं, सिक्सटी से आप सिक्सटी टू पे आ रहे हैं, सिक्सटी फाइव पे आ रहे हैं, सिक्सटी सेवन पे आ रहे हैं, आपके नंबर अब सेवेंटी आने शुरू हो गए, एट्टी आने शुरू, नाइन्टी, हंड्रेड, इस तरीके से अगर आपके नंबर कंसिस्टेंटली बढ़ रहे हैं, इसका मतलब कि आपकी प्रिपरेशन अच्छी होती जा रही है दिन भर दिन भर दिन भर दिन, जैसे जैसे दिन निकलते जा रहे हैं। और आप एक लिमिट टाइम के अंदर ऐसा कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि आप पूरा साल लगे हुए हैं, एक साल बाद आप नंबर देख रहे हैं कि हाँ जी लास्ट एक साल में मेरे पहले दिन मेरे टेस्ट में फिफ्टी आए थे और एक साल बाद मेरे सेवेंटी आ रहे हैं तो मैंने बहुत इंप्रूव कर लिया। नहीं, एक लिमिट टाइम के अंदर। ये बात मैंने पहले भी की है कि अगर फॉर एग्जांपल आप पॉलिटी पढ़ते हो, ठीक है, ये नहीं होना चाहिए कि आप पूरा साल पॉलिटी लेके बैठे, छः महीने से आप पॉलिटी लेके बैठे, फिर थोड़ी ना आपकी कंसिस्टेंट कंसिस्टेंसी। आपने उसको एक लिमिट टाइम में पूरा किया, आपने टाइम लिया कि मैं वन मंथ के अंदर वन मंथ के अंदर मैं अपना स्टैटिक पोर्शन पॉलिटी का कंप्लीट कर दे और उसके बाद मैं कंटिन्यूसली ट्वेंटी टेस्ट लगाऊंगा पॉलिटी के। फिर देखिए आप पॉलिटी इसी तरीके आपने ज्योग्राफी की, इसी तरीके से एनवायरनमेंट, इसी तरीके से करंट अफेयर, इसी तरीके न्यूज़पेपर तो चलो आपका कंटिन्यूसली चल ही रहा है, है ना। तब आपके अंदर स्टूडेंट सेल्फ कॉन्फिडेंस की कोई कमी नहीं होगी। सेकेंड चीज़ है स्टूडेंट सेल्फ मोटिवेशन। कोई नीड नहीं है स्टूडेंट आपको मोटिवेशन, वो गाने सुनने की, चक दे इंडिया और ये वो, मैं कर जाना मैं कर जाना, ऐसे गाने लगा के सुनते हैं ना कई बार बच्चे, कोई ज़रूरत नहीं है आपको, क्योंकि अंदर से मोटिवेशन आ रही है ना, अंदर से आपको आ रहा है कि हाँ जी आज मेरे को अपना टेस्ट हंड्रेड परसेंट मेरे को देना है, इसमें मेरे को आज मेरे को मेंस का ये टेस्ट देना है तो मैं बहुत अच्छे से परफॉर्म करूँगा इसमें, ठीक है। तो ये जो है सेल्फ मोटिवेशन, आपको किसी की मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं है स्टूडेंट। अगर आप कंसिस्टेंटली अगर आप अपना काम कर रहे हैं कर रहे हैं कंसिस्टेंटली आप उस काम को करते जा रहे हैं, जो भी आप काम कर रहे हैं, अपना स्टडी जो है वो आपको आप ईमानदारी के साथ, ऑनेस्टी के साथ अगर उसमें आप पढ़ रहे हैं स्टूडेंट, तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है स्टूडेंट किसी भी मोटिवेशन की।
नेक्स्ट है स्टूडेंट स्मार्ट स्टडी। ये वर्ड वैसे तो हो सकता है आप सोच रहे होगे कि यहाँ पे फिट नहीं बैठता, बट बैठता है स्टूडेंट। जब आप कंसिस्टेंटली चीज़ों को देखते रहते हैं, देखते रहते हैं, जैसे मान लो आज आपने पी वाई क्यू देखी, मेरा पी वाई क्यू सेशन देखा, फिर आपने पी वाई क्यू खुद से क्वेश्चन देखे, फिर आपने एनालिस, एनालाइज किया कि मैम ने किस तरीके से करवाया, मैं इसमें से और क्या देख सकता हूँ, है ना, क्या चीज़ है जो मुझे दिखाई दे रही है या मुझे दिखाई नहीं दे रही, मैम ने ऐसे ऐसे बोला, आपने सोचा उस चीज़ के बारे में, आपने मेरी मेंटरशिप की वीडियोस देखी है ना, आप, मैंने इतनी सारी वीडियोस अब तक मैं आपके ले, लेकर आ चुकी हूँ, तो आपको समझ में, आपको लगा कि यार टाइम मैनेजमेंट समझ में नहीं आ रहा, तो आप मेरे टाइम मैनेजमेंट की वीडियो निकाल के देखिए। आपको लग रहा है कि यार पी वाई क्यू की इंपॉर्टेंस समझ में नहीं आ रही, कैसे पढ़ने हैं मेरे को, उसको आप समझिए, आप उस वीडियो को फॉलो कीजिए, राइट। आपको वर्किंग एस्पिरेंट, आपको नहीं समझ में आ रहा टाइम मैनेजमेंट कैसे करना, आप मेरी वर्किंग एस्पिरेंट वाली वीडियो देखिए, राइट। तो हर चीज़ के लिए स्टूडेंट सोल्यूशन आपके सामने है, बस आपको उसको निकाल के देखना है बस। अगर आप वो भी नहीं कर पा रहे फिर तो क्या ही कहना, है ना। और जब आप किसी चीज़ को कंसिस्टेंटली देखते जाते हैं स्टूडेंट, तो आपको समझ में आता जाता है, आप स्मार्टली तरीके से मूव करना शुरू कर देते हैं। जैसे कि, जैसे मैं आपको बताती हूँ, जैसे मैं क्या करती थी, पहले मैं पॉलिटी का सारे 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 चैप्टर पढ़ के टेस्ट लगाते थे, फिर मैंने देखा कि नहीं नंबर इंप्रूव नहीं हो रहे, मैंने एक एक टेस्ट करके उठाना शुरू, मैंने एक एक वो उठा के शुरू किया, चैप्टर वाइज मैंने टेस्ट लगाने शुरू किए। मैंने एक मार्केट से एक बुक परचेज़ की जिसमें चैप्टर वाइज क्वेश्चन दिए हुए थे एमसीक्यू के, कोई भी आप बहुत सारी बुक्स ले सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। तो मैंने चैप्टर वाइज एमसीक्यू लगाने शुरू किए, मैंने देखा कि नंबर तो इम्प्रूव हो ही रहे हैं मेरे पॉलिटी के अंदर, इसके साथ साथ मैंने देखा कि मेरी पॉलिटी बहुत जल्दी ओवर हो गई। तो ये मैंने स्मार्ट तरीके से देखा। फिर मेरे को एलिमिनेशन की बहुत सारे ट्रिक्स नहीं मुझे पता थी, मेरे को नहीं समझ में आता था, कई बार क्वेश्चन कॉमन सेंस से भी सॉल्व करने वाला होता है, वो मेरे से नहीं हो पाता था। तो मैंने स्मार्टली प्ले करना शुरू किया कि हाँ जी किस तरीके से यू नो एग्जामिनर कैसे सोचता है और फिर मैं किस तरीके से उस क्वेश्चन को करके लेके जा सकती हूँ, ठीक है, क्या सोचकर इसने ये एग्जाम में क्वेश्चन सेट किया, ठीक है। करंट अफेयर्स में आपका स्मार्टनेस बहुत ज़्यादा आपका हेल्प करती है, आपको पता चलता है, जैसे जैसे स्टार्टिंग में आप न्यूज़पेपर पढ़ोगे आप सब पढ़ते जाओगे, सब पढ़ते जाओगे, फिर आप धीरे धीरे देखोगे कि आप जो है वो आप एलिमिनेट करना शुरू कर रहे हो, अपने टाइम को बचाना, अपने टाइम को सेव करना शुरू कर दिया। पहले आप दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे बैठे रहते न्यूज़पेपर पे, अब क्या करते हो आप, आपको देखते ही पता चल जाता है ये न्यूज़ काम की है, ये न्यूज़ नहीं काम की, चलो छोड़ो इसको, आगे बढ़ते हैं। आपको पता चल जाता है यार ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये मैं नोट कर लेता हूँ। मैंने एक पी वाई क्यू देखा था, मैंने एक क्वेश्चन देखा था, वहाँ पे ऐसा क्वेश्चन पुट किया हुआ था, ये क्वेश्चन मेरे काम का है, ये क्वेश्चन मेरे काम का नहीं है, चलो छोड़ दो। तो आप स्मार्टली, स्मार्टली स्टडी करना सीख जाते हो बच्चे, जब आप कंसिस्टेंटली एक यू नो अपने वर्क को आप करते जाते हो, अपनी स्टडी को आप क-, लेके जाते हो।
ठीक है, ओके। और प्रैक्टिस तो, practice makes you perfect student. Practice तो आपको पता ही है स्टूडेंट, आपका CSAT वीक है, आप प्रैक्टिस कीजिए, राइट। जब आप प्रैक्टिस करते हैं क्या होता है स्टूडेंट, जब आप डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करेंगे तो उसमें इम्प्रूव होना तो लाजमी है स्टूडेंट, आपको कोई रोक ही नहीं सकता। अगर डेली बेसिस पे आपका मैथ बहुत वीक, आप डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए, एक दिन मैथ भी आपके लिए खेल बन जाएगा। क्लियर है स्टूडेंट, ये बात समझ में आई? तो कंसिस्टेंसी की इंपॉर्टेंस समझ में आई आपको, क्या चीज़ है कंसिस्टेंसी, आज आपको क्लियर हो गया, ठीक है। डेली बेसिस पे क्लासेस लगाना भी कंसिस्टेंसी नहीं है। डेली बेसिस पे आप सोच रहे हो कि मैं एक आधा चैप्टर पढ़ लेता हूँ, ये मेरी कंसिस्टेंसी है, तो ये भी नहीं है। डेली बेसिस पे आप सोचते हो कि चलो एक आधा टेस्ट लगा लेते हैं बैठे बैठे, ये भी आपकी कंसिस्टेंसी नहीं है। डेली बेसिस पे आप देखते हो कि आज आपने दो घंटे पढ़ लिए, कल आपने एक घंटा पढ़ा, परसों आपने आधा घंटा पढ़ा, और उससे अगले दिन आप किसी की शादी में चले गए, उससे अगले दिन आप किसी के बर्थडे पे चले गए, फिर उससे अगले दिन आपका मूड नहीं बना, तो ये भी कंसिस्टेंसी नहीं है स्टूडेंट। अगर आप इसमें से आप कुछ भी कर रहे हो, then you are not consistent for your study and even you are not serious for your preparation. ठीक है, तो I hope कि आज का ये सेशन देखने के बाद आपको समझ में आ गया होगा कि कंसिस्टेंसी किसको कहते हैं। कंसिस्टेंसी वो होती है जिसको स्टूडेंट आप हार्ड मतलब पूरे you know शिद्दत के साथ आप किसी शेड्यूल को अगर आप फॉलो करते हैं डेली बेसिस पे, चाहे कुछ भी हो जाए, इधर से उधर दुनिया हो जाए, बट आप अपने शेड्यूल को नहीं छोड़ रहे हैं, उस चीज़ को आप बोलोगे कि आप कंसिस्टेंटली अपनी जर्नी को आप तय करते जा रहे हैं, या आप कंसिस्टेंटली you know एक आप एक अपने टाइम टेबल को आप फॉलो कर रहे हैं, उसी को हम कंसिस्टेंसी कहते हैं। और कंसिस्टेंसी होना punjab civil services के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, बिकॉज ये एग्ज़ाम कोई खेल तो है नहीं स्टूडेंट, ठीक है, बहुत डिफ़िकल्टी लेवल बढ़ता जा रहा है, ये हम पहले भी एक बार बात कर रहे थे। तो स्टूडेंट आप अपनी स्टडी को आप कंटिन्यू रखिए, ठीक है, थोड़ा ज़्यादा वो मैटर नहीं करता, बस कंसिस्टेंटली आप फॉलो कीजिए, मिनिमम आप two to three hour daily basis पे ज़रूर पढ़िए, ठीक है जी, ओके, ठीक है जी, ओके स्टूडेंट। तो इसी के साथ मैं ये सेशन यहाँ पे ओवर कर रही हूँ और इसी के साथ स्टूडेंट हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है for the punjab civil services, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इसमें स्टूडेंट्स हम जो हैं वो ज़ीरो से, मतलब बिल्कुल बेसिक से हमने शुरू किया है, जिसमें प्रीलिम्स मेंस दोनों स्टेजेस की हम यहाँ पे प्रिपरेशन करवाएंगे। हमारे जो फैकल्टी है वो बहुत ही एक्सपीरियंस्ड है, ठीक है, लास्ट ट्वेंटी फाइव ईयर्स से abhimanu IAS नोन है फॉर इट्स सक्सेस, ठीक है जी। तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you, thank you so much, have a nice day.